हम सभी ने गरीब भिखारियों को दान दिया है। दान करना भी बहुत अच्छी आदत है, लेकिन यकीन मानिए इस कहानी में किसी ज़रूरतमंद की मदद करने का जो तरीका बताया गया है वह आपके दिल को ज़रूर छुएगी। एक आदमी पैदल किसी गांव जा रहा था। उसने देखा कि सामने एक बिजली के खंभे में कागज़ फंसा हुआ है और उसमें कुछ लिखा हुआ है। उसमें लिखा था कि कल इस रास्ते से गुजरते वक्त मेरे सौ रुपये कहीं गिर गए। मैं बहुत बूढ़ी हो चुकी हूँ और मुझे आंखों से साफ नहीं दिखाई देता। कृपया इस रास्ते पर कहीं भी अगर किसी को मेरे गिरे हुए सौ रुपये मिलते हैं तो कृपया करके उसे इस पते तक पहुँचा दे। नीचे दिए गए पते को पढ़ने के बाद उस व्यक्ति का मन वहां जाने को करने लगा। उस व्यक्ति ने पते को याद किया और वहां की तरफ को निकल पड़ा। वहां जाने के बाद जब उसने आवाज़ लगाई तो उसने देखा कि गली के आखिरी हिस्से में एक झोपड़ी है और वहां से एक बूढ़ी औरत लाठी के सहारे बाहर निकल रही है। वह आदमी जानता था कि बूढ़ी औरत वहां अकेली रहती है। बूढ़ी औरत के आने पर आदमी ने उसे बताया कि माँ जी, मुझे आपके गिरे हुए सौ रुपये का नोट मिला था, यह रहे आपके सौ रुपये। बूढ़ी औरत उस व्यक्ति की बात सुनकर रोने लगी और बोली, बेटा, कल से अब तक लगभग बीस पच्चीस लोग मुझे सौ रुपये दे चुके हैं। बेटा, मुझे ठीक से दिखाई नहीं देता, मुझे पढ़ना लिखना भी नहीं आता। पता नहीं किसने मेरी हालत देखकर मेरी मदद करने के लिए ऐसा किया है। उस व्यक्ति के बहुत कहने पर उस बूढ़ी औरत ने उससे सौ रुपये लिए, लेकिन उस व्यक्ति से विनती करते हुए कहा, बेटे, जाते समय यह संदेश फाड़कर फेंक देना, न जाने किसने मुझ पर दया करके ऐसा किया है। उस आदमी ने अपना सिर हिलाया और चला गया। थोड़ी दूर जाने के बाद आदमी सोचने लगा कि आखिर उन बीस पच्चीस लोगों को जो बूढ़ी औरत के पास आए थे, उनसे भी उस बूढ़ी औरत ने संदेश फाड़ने के लिए कहा होगा, लेकिन किसी ने भी अभी तक इसे फाड़ा नहीं, तो फिर मैं इसे कैसे फाड़ सकता हूँ। उस व्यक्ति के मन में उस व्यक्ति के लिए बहुत ही आदर आ रहा था जिसने इस तरह से बूढ़ी औरत की सेवा करने का रास्ता खोज लिया। उस व्यक्ति के लिए उसका मन कृतज्ञता से भर गया। फिर क्या था, उस व्यक्ति ने भी खंभे में लगे उस संदेश को वैसे ही रहने दिया। दोस्तों, यह कहानी हमें सिखाती है कि हमारे मन में केवल कर्म करने की इच्छा होनी चाहिए, मदद करने के कई तरीके हैं। अगर हमारे अंदर किसी की मदद करने की इच्छा है तो हम किसी न किसी रूप में ज़रूरतमंदों की सेवा कर सकते हैं। कर्म तेरे अच्छे हैं तो किस्मत तेरी दासी है, नियत तेरी अच्छी है तो घर में शांति और खुशी है।